तो भाई google AI studio कैसे आपके लिए एक अर्निंग अपॉर्चुनिटी बिल्ड करता है, आज हम आपको बताऊँ। दोस्तों Google AI studio basically Google का एक एआई टूल है जिसके माध्यम से आप यहाँ पर किसी भी टाइप का कंटेंट क्रिएट कर सकते हैं। जैसे कि मान लो आपको यहाँ पर ऐप्स क्रिएट करना है, वेबसाइट्स क्रिएट करना है, उनके लिए आप यहाँ पर कोड्स जनरेट कर सकते हैं। और कोड्स जनरेट करने के लिए भी आपको यहाँ पर एडवांस एआई टूल्स मिलते हैं जिसके माध्यम से आपको यहाँ पर प्रीमियम कोड्स मिल जाते हैं। अगर आपको यहाँ पर ई बुक्स क्रिएट करना है, ई बुक्स के लिए इमेजेस को क्रिएट करना है, या फिर आपको यहाँ पर स्टोरी बुक्स क्रिएट करना है, या फिर आपको यहाँ पर मैथमेटिक्स के क्वेश्चन सोल्व करना है, छोटी से छोटी और बड़ी से बड़ी प्रॉब्लम को आप इस टूल के माध्यम से ही ईजिली सोल्व कर सकते हैं। एंड अच्छी बात यह है कि यहाँ पर Gemini का यूज़ किया गया है। Gemini के जितने भी न्यू मॉडल्स आते हैं सभी को यहाँ पर यूज़ किया जाता है ताकि टूल यहाँ पर अच्छे से वर्क करे। और ये टूल सभी अन्य टूल्स के तुलना में काफ़ी एडवांस टूल माना जाता है क्योंकि इसके अंदर Gemini के सभी न्यू फीचर्स का यूज़ किया जाता है। अगर आप Deepseek का यूज़ करते हैं, Grok3 का यूज़ करते हैं, या फिर आप ChatGPT का यूज़ करते हैं, उन सभी से इसी टूल को एडवांस टूल माना जाता है। वही मैं आपको यहाँ पर दिखाऊंगा कैसे इसको एडवांस टूल माना जाता है। अब इसको कैसे यूज़ करना है, कैसे इसके माध्यम से आपको यहाँ पर अपनी अर्निंग अपॉर्चुनिटी को बिल्ड करना है, सब कुछ मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले आपको Google AI Studio के ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट करना है। तो अकाउंट क्रिएट करने के लिए आपको जाना है Google के ऊपर एंड यहाँ पर आपको टाइप कर देना है Google AI Studio. जैसा आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने न्यू इंटरफेस आएगा। अब आपको यहाँ पर टर्म एंड कंडीशन एक्सेप्ट करना है और Google AI Studio के ऊपर अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। एंड यहाँ पर आपको अपनी ईमेल एड्रेस के माध्यम से अपना सिंपल सा अकाउंट भी बना लेना है। जैसे ही आप Google AI Studio के ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट करेंगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। पहले मैं आपको यहाँ पर इसके सारे फीचर्स बता देता हूँ ताकि आपको यहाँ पर आइडिया लग जाए कि टूल के अंदर आपको यहाँ पर किस किस टाइप के फीचर्स मिलने वाले हैं जिनका यूज़ कर कर आप यहाँ पर अपने लिए नई नई अर्निंग अपॉर्चुनिटीज़ को बिल्ड कर सकते हैं। जैसे कि पहला ऑप्शन आपको यहाँ पर मिलता है क्रिएट प्रॉम्प्ट का। तो सिंपली आपको यहाँ पर अपने प्रॉम्प्ट देना है। पहले आपको यहाँ पर अपने नीड के अनुसार मॉडल्स को सेलेक्ट करना है, फिर आपको अपनी प्रॉम्प्ट देना है, कंटेंट आपके सामने आ जाएगा। नेक्स्ट ऑप्शन आपको यहाँ पर मिलता है स्ट्रीम रियल टाइम का। तो मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ। अगर आप Gemini से सीधे ही बात करना चाहते हैं, Gemini को आप यहाँ पर कमांड देकर, जैसे कि मान लो आप यहाँ पर कोई भी कमांड देना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर टाइप नहीं करना है, ओनली आपको यहाँ पर बोलना है। Gemini आपको आपकी कमांड के अनुसार जवाब दे देगा। ओनली आपको टॉक टू Gemini इसके ऊपर क्लिक करना है और Gemini से आपको यहाँ पर रियल टाइम में कन्वर्सेशन कर लेना है और इसके माध्यम से भी आप अपना कंटेंट बना सकते हैं। बहुत सारी वीडियोस आपको यूट्यूब पर मिल जाएंगी जिससे आपको आइडिया लग जाएगा कैसे आपको टॉक टू Gemini का यूज़ करना है।
उसके अलावा आपको यहाँ पर स्टार्टर ऐप्स का ऑप्शन मिलता है। अगर आप अपने मॉडल को ट्यून करना चाहते हैं उसका भी आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलता है। जितने भी कंटेंट आप यहाँ पर क्रिएट करेंगे सारे कंटेंट आपके लाइब्रेरी में सेव हो जाएंगे, जो कि आपको यहाँ पर दिखाई देंगे। जितने भी कंटेंट आपने यहाँ पर बनाए होंगे ना, सारे कंटेंट आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएंगे। अगर आपको प्रॉम्प्ट बनानी नहीं आती है तो यहाँ पर आपको प्रॉम्प्ट गैलरी का ऑप्शन मिलता है, जिसके अंदर आपको बहुत सारे प्रॉम्प्ट्स के बारे में जानकारी मिल जाती है, जिनका यूज़ कर कर आप यहाँ पर बिना प्रॉम्प्ट राइट करे अपना कंटेंट बना सकते हैं। जैसे कि मान लो आपको यहाँ पर ब्लॉग पोस्ट क्रिएट करना है विद एन इमेज, तो आप यहाँ पर ब्लॉग राइटर का यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको मैट्रिक्स को सोल्व करना है तो इसका आप यूज़ कर सकते हैं। पाइथन वगैरह के लिए कोड्स वगैरह बनाना है, वेदर के बारे में सर्च करना है, जो भी जानकारी आपको यहाँ पर चाहिए, ओनली आपको प्रॉम्प्ट गैलरी का यूज़ करना है, सारा कंटेंट आपको यहाँ पर बना बनाया मिल जाएगा। अगर आपको यहाँ पर अपने टूल के अंदर एडवांस फीचर्स के बारे में जानकारी लेना है कि आपके टूल के अंदर कौन सा Gemini का न्यू फीचर ऐड हुआ है, तो उसकी जानकारी भी आपको यहाँ पर मिल जाएगी। जैसे कि 25 मार्च को यहाँ पर Gemini 2.5 Pro Max इसका यहाँ पर यूज़ किया गया है, ताकि आपका टूल यहाँ पर नए Gemini के माध्यम से यहाँ पर ट्रेन हो जाए, उसी के अनुसार आप यहाँ पर अपने कंटेंट बना पाएँ। तो जितने भी यहाँ पर अपडेट्स आते हैं उसकी जानकारी आपको चेन लॉग के अंदर मिल जाती है। अब आपको यहाँ पर इसको कैसे यूज़ करना है, कैसे इसके माध्यम से कंटेंट क्रिएट करना है, ताकि आप उसके माध्यम से अपने लिए अर्निंग अपॉर्चुनिटी बिल्ड कर सकें, उसकी जानकारी मैं आपको देता हूँ। तो हम यहाँ पर क्रिएट प्रॉम्प्ट का यूज़ करने वाले हैं, तो मैं इसके ऊपर क्लिक कर दूंगा। उसके बाद आपको यहाँ पर मॉडल का ऑप्शन नज़र आएगा। तो मॉडल काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं कंटेंट क्रिएट करने के लिए, तो पहले आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। और लेटेस्ट वाला मॉडल यहाँ पर क्या है, Gemini 2.5 Pro Max, इसको आपको यहाँ पर चूज़ कर लेना है। एंड इसकी खासियत यहाँ पर क्या है कि यहाँ पर ये कोडिंग, रीजनिंग और मल्टी मॉडल अंडरस्टैंडिंग के लिए बेस्ट माना जाता है। कहने का मतलब ये है, अगर आप इसके माध्यम से अपनी ऐप्स बनवाएंगे, वेबसाइट्स बनवाएंगे या किसी भी टाइप के कोड्स क्रिएट करवाएंगे, बेहतरीन से बेहतरीन कोड्स आपको यहाँ पर बनाकर देगा। अब इसके माध्यम से मैं यहाँ पर कुछ कोड्स बनाकर आपको दिखाऊंगा ताकि आपको आइडिया लग जाए कैसे आप यहाँ पर इसका यूज़ कर सकते हैं। तो गाइज़, अगर आप मेरे चैनल को फॉलो करते हैं तो आपको पता ही होगा मैंने बहुत सारी वीडियोस यहाँ पर ऐप्स और वेबसाइट को बना रखी है, कैसे आप एक ऐप्स बना सकते हैं, कैसे आप एक वेबसाइट बना सकते हैं। तो इसी मॉडल का यूज़ कर कर हम यहाँ पर ऐप्स और वेबसाइट बनाकर देखेंगे और चेक भी करेंगे वेबसाइट और ऐप्स यहाँ पर वर्क कर रही है या नहीं कर रही है। तो यहाँ पर मैंने Gemini 2.5 Pro एक्सपेरिमेंटल इसको चूज़ कर लिया है। अब मुझे यहाँ पर अपना प्रॉम्प्ट डालना है। मैं सिंपल प्रॉम्प्ट यहाँ पर देखूँ डालूंगा और यहाँ पर मैं चेक करूँगा कि सिंपल प्रॉम्प्ट में यहाँ पर कैसी वेबसाइट बनकर आती है या कैसी ऐप्स बनकर आती है, मैं यहाँ पर चेक करने वाला हूँ। तभी इसके एडवांस होने का हमें यहाँ पर पता लगेगा। अगर मैं यहाँ पर ढंग से प्रॉम्प्ट डाल दूंगा, मीन्स पूरा यहाँ पर समझा के प्रॉम्प्ट डालूंगा, तो कोई भी टूल यहाँ पर अच्छे से वर्क कर लेता है। ओनली यहाँ पर मैं नाम देखकर अगर प्रॉम्प्ट दूंगा और उसके बाद चेक करूँगा कैसे कोड्स यहाँ पर बन रहे हैं, तो हमें यहाँ पर पता लग जाएगा टूल कितना एडवांस है। ठीक है, तो यहाँ पर सिंपल से प्रॉम्प्ट मैं डालता हूँ। तो यहाँ पर मैं क्या लिखूँगा, ओके, तो मैं यहाँ पर लिखने वाला हूँ I want to I want to create I want to create an EMI calculator app. I want to create an EMI calculator app. So write codes, so write codes in HTML. बहुत सिंपल मैं यहाँ पर प्रॉम्प्ट दे रहा हूँ ताकि मैं चेक कर सकूँ कितना एडवांस टूल है ये, है ना, in H T M L, C S S and J S. इस प्रकार से यहाँ पर मैंने सिंपल प्रॉम्प्ट दी है और चेक करूँगा किस टाइप के कोड्स यहाँ पर बना कर देगा और किस टाइप का मेरे सामने आउटपुट आएगा। ओके, तो यहाँ पर क्या करा है, Google AI Studio ने यहाँ पर थिंक करना स्टार्ट कर दिया है एंड यहाँ पर मेरी प्रॉम्प्ट को एनालाइज करना स्टार्ट कर रहा है और कुछ ही सेकंड्स में मेरे सामने कोड्स आ जाएंगे जिसको हम यहाँ पर चेक करेंगे कितना एडवांस यहाँ पर टूल बनकर हमारे सामने आएगा। ओके, तो यहाँ पर इसने कोड्स बनाने स्टार्ट कर दिए हैं और कितना फास्ट यहाँ पर ये कोड बना रहा है वो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो पहले इसने यहाँ पर क्या करा है, एच टी एम एल कोड बना दिया है, फिर उसके बाद यहाँ पर इसने सी एस एस का कोड भी बना दिया है। अब यहाँ पर ये जी एस का कोड बना रहा होगा, देखो जी एस का कोड भी इसने यहाँ पर बना दिया है एंड यहाँ पर इसने सिंपल सा हमें यहाँ पर बना दिया और यहाँ पर how to use codes को कैसे यूज़ करना है उसकी जानकारी भी यहाँ पर इसने दे दी है। ओके, ठीक है, अब मैं चेक करूँगा कैसी वेबसाइट या कैसा टूल हमारे सामने बनकर आया। तो पहले मैं यहाँ से क्या करूँगा, एच टी एम एल वाले कोड को कॉपी कर लूँगा। यहाँ से इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ। अब आपको इस वेबसाइट के ऊपर आना है जिसका नाम है कोड पेन आई ओ। इसके माध्यम से आप यहाँ पर यह चेक कर सकते हैं कि जो भी कोड्स आपने यहाँ पर क्रिएट किए हैं वो वर्किंग है या नहीं है। तो आपको इसके ऊपर आना है, अकाउंट क्रिएट करना है, गो मेक वन इसके ऊपर क्लिक कर देना है। एच टी एम एल के अंदर आपको अपने एच टी एम एल के कोड को कॉपी एंड पेस्ट कर देना है एंड सी एस एस के अंदर आपको अपने सी एस एस के कोड को कॉपी एंड पेस्ट कर देना है। तो यहाँ से इस कोड को मैं कॉपी करूँगा एंड इसको मैं यहाँ पर कॉपी एंड पेस्ट कर दूंगा एंड जे एस के अंदर मैं जे एस वाले कोड को कॉपी एंड पेस्ट करने वाला हूँ। तो यहाँ से इसको मैं कॉपी करूँगा एंड इसको मैं यहाँ पर कॉपी एंड पेस्ट कर दूंगा। अब देखते हैं कि हमारा यहाँ पर कैसी वेबसाइट बनकर आई है, तो कैसा टूल बनकर आया है। तो इस टाइप का टूल हमारा यहाँ पर बनकर आया है। ओके, मैं यहाँ पर अमाउंट डालता हूँ, जैसे कि मैं यहाँ पर डाल देता हूँ चार लाख। मान लो मैंने चार लाख का लोन अमाउंट लिया है, इंटरेस्ट मैंने मान लिया चौदह परसेंट का एंड लोन का टेन्योर मेरा है दस साल का, दस साल तक मुझे पैसा भरना है। तो कैलकुलेट ई एम आई इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर इसने क्या कर दिया, पौंड के अंदर मुझे पूरा रिजल्ट दे दिया है। थोड़ा सा मुझे इसको समझाना पड़ेगा, पौंड में नहीं मुझे रुपीज़ के अंदर चाहिए, वो मुझे प्रॉम्प्ट में समझाना पड़ेगा। बट इसने यहाँ पर मुझे रिजल्ट दिया बेसिकली जो मैंने यहाँ पर, जो मैंने यहाँ पर अपना कोड वगैरह दिया है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर इसने मुझे रिजल्ट्स वगैरह तो दिया ही है, मतलब यहाँ पर टूल वर्क कर रहा है। ओनली हमें यहाँ पर एक्सप्लेन करना पड़ेगा कि जो हमारे यहाँ पर अमाउंट होगा वो रुपीज़ में होना चाहिए, ना कि पौंड में होना चाहिए, मुझे समझाना पड़ेगा, उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर रिजल्ट बनाकर आपको दे देगा। तो यहाँ पर ये वाला कोड तो अच्छे से वर्क कर रहा है। ओके, अब नेक्स्ट स्टेप में हम यहाँ पर चेक करेंगे क्या इसके माध्यम से मैं यहाँ पर कोई गेमिंग टूल बना सकता हूँ। मान लो मुझे कोई गेमिंग वेबसाइट क्रिएट करनी है या फिर गेमिंग ऐप क्रिएट करनी है, क्या उसके लिए मैं यहाँ पर अपने कोड्स जनरेट कर सकता हूँ? ओके, तो गाइज़ अगर आप यहाँ पर जानते होंगे, अगर आपने कभी छोटा फ़ोन यूज़ किया होगा तो आपने वहाँ पर स्नेक वाला गेम तो खेला ही होगा। अब मैं यहाँ पर चेक करता हूँ क्या इसके माध्यम से मैं यहाँ पर स्नेक वाला गेम क्रिएट कर सकता हूँ। ओके, तो मैं यहाँ पर आऊँगा एंड यहाँ पर मैं प्रॉम्प्ट लिख दूँगा I want to create snake game write codes, write codes, इतना लिख रहा हूँ खाली मैं यहाँ पर, और चेक करूँगा कि यहाँ पर किस टाइप के कोड्स यहाँ पर बना कर देगा। मैंने लिखा है I want to create snake game write codes. अब चेक करते हैं किस टाइप के कोड्स यहाँ पर ये बना कर देगा, कितने एडवांस कोड्स यहाँ पर बना कर देगा, कि यहाँ पर मेरा जो गेम है वो वर्क करता है या नहीं करता है। ये बहुत से हमने यहाँ पर गेम्स क्रिएट किए हैं पर गेम्स वर्क नहीं करते हैं। मुझे यहाँ पर ये भी चेक करना है गेम यहाँ पर वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा है, वो भी हमें चेक करना पड़ेगा, ताकि अगर मान लो मैं इसके माध्यम से कोई एडवांस गेम बनाना चाहूँ तो उसको मैं बना सकूँ। ठीक है, तो एक बार यहाँ पर कोड्स बन जाए फिर चेक करेंगे कि भाई क्या यहाँ पर रिजल्ट आता है। तो इसने यहाँ पर भाई कोड्स तो बना दिए हैं, पहले एच टी एम एल का कोड बनाया है तो यहाँ से इसका हम कॉपी कर लेंगे, अगेन कोड पेन के ऊपर जाएंगे, यहाँ पर कॉपी एंड पेस्ट कर देंगे, यहाँ से हम सी एस एस वाले कोड को कॉपी कर लेते हैं इस प्रकार से, है ना। इसको मैं यहाँ पर कॉपी एंड पेस्ट कर दूंगा इस प्रकार से, एंड जी एस वाले कोड के माध्यम से हम यहाँ पर अपनी गेम के अंदर जान डाल देंगे, क्योंकि जी एस कोड यहाँ पर गेम में जान डाल देगा। कहने का मतलब क्या है, इसकी वर्किंग जी एस कोड के माध्यम से होती है। कोई भी गेम आप क्रिएट कर रहे हैं या फिर कुछ भी चीज़ आप क्रिएट कर रहे हैं, अगर आप इसको वर्क करवाना चाहते हैं तो जी एस कोड काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। देखो भाई यहाँ पर गेम तो बन चुका है, ठीक है, ओके ठीक है। तो पहले मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ और चेक करता हूँ गेम यहाँ पर वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा है। देखो भाई गेम तो यहाँ पर वर्क कर रहा है, ठीक है, ओके। हाँ मैं खेल रहा हूँ, इसको अप और डाउन कर रहा हूँ तो गेम तो यहाँ पर वर्क कर रहा है। आ, आ, हाँ जब खेल रहा हूँ मैं आपके सामने और गेम तो यहाँ पर वर्क कर रहा है। भाई गेम तो हम बना सकते हैं इसके माध्यम से, कोई दिक्कत ना है। अच्छा गेम यहाँ पर बन रहा है, खेल के मैं आपको दिखा रहा हूँ, और यहाँ पर जाएगा तो मर जाएगा भाई, ठीक है। गेम तो इसने अच्छा बना है, तो इसके माध्यम से आप यहाँ पर स्नेक गेम हुआ या कोई भी टाइप का गेम बना सकते हैं। अगर आपको यहाँ पर कोई अन्य गेम बनवाना है तो आपको कमेंट में बता देना है, मैं उसी के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर गेम बनाकर दिखा दूंगा। कैसे आपको Google AI Studio के माध्यम से गेम क्रिएट करना है वो मैं आपको बता दूंगा। कमेंट में ओनली आपको बताना है, आपके सामने वीडियो लेकर आ जाऊँगा। अब आपको अपनी ऐप्स या वेबसाइट को कैसे मोनेटाइज करना है, ऑलरेडी इसके ऊपर मैं बहुत सारी वीडियोस बना चुका हूँ। सिंपली आपको हमारी प्लेलिस्ट के ऊपर जाना है, यहाँ पर आपको काफ़ी सारी प्लेलिस्ट मिल जाएगी, like create, create and earning app, इस टाइप की आपको यहाँ पर क्या मिल जाएंगी, प्लेलिस्ट मिल जाएंगी। उनके वीडियोस को आपको देख लेना है, वहाँ पर आपको पूरा तरीका मिल जाएगा कैसे आपको अपनी ऐप्स को मोनेटाइज करना है। तो उस वीडियो को आपको देख लेना है, आप अपनी ऐप्स को मोनेटाइज कर पाएंगे और उसके माध्यम से आप अपनी अर्निंग स्टार्ट कर पाएंगे। तो गाइज़ हमने यहाँ पर इस वाले मॉडल का तो यूज़ कर लिया है, इसके माध्यम से हमने ऐप्स वगैरह बनाकर देख लिया है। ऐप्स यहाँ पर बेहतरीन बनती है, सिंपल सी प्रॉम्प्ट में भी यहाँ पर बहुत ही बेहतरीन ऐप्स बन रही है। अगर मैं यहाँ पर प्रॉम्प्ट को थोड़ा एडवांस कर दूंगा तो और भी बेहतरीन ऐप्स यहाँ पर बन सकती है। ये तो मुझे समझ में आ चुका है, जिसके मैं आपको आगे tutorial भी देने वाला हूँ। इसके ऊपर बहुत सारी वीडियोज़ आएंगी, तो मेक श्योर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि Google AI Studio के माध्यम से आप किस किस टाइप का कॉन्टेंट बना सकते हैं उसकी सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। ओके, अब मैं यहाँ पर दूसरे मॉडल का यूज़ करने वाला हूँ। एंड दूसरा इंपॉर्टेंट मॉडल यहाँ पर क्या है, Gemini 2.0 flash image generation. काफ़ी पावरफुल टूल माना जाता है। एंड इस टूल के माध्यम से आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं, इस टूल के माध्यम से आप यहाँ पर बेहतरीन इमेजेस को क्रिएट कर सकते हैं। इवन आप यहाँ पर अपनी इमेज के अंदर एडिट भी कर सकते हैं।
आपने बहुत सारे एआई टूल्स का तो यूज़ किया होगा जिसके अंदर क्या होता है कि आप अपनी इमेज को, आप किसी भी टाइप की इमेज को जनरेट करवा पाते हैं, पर आप किसी भी इमेज को एडिट नहीं कर पाते हैं। पर इस टूल के माध्यम से आप अपनी इमेज को एडिट भी कर पाएंगे, जो भी मैं आपको यहाँ पर करके दिखाने वाला हूँ। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर इसको चूज़ कर लिया है एंड यहाँ से आपको इमेजेस एंड टेक्स्ट इसको चूज़ कर लेना है। अब आपको यहाँ पर अपना प्रॉम्प्ट टाइप कर देना है। जैसे कि मान लो मैं यहाँ पर कोई इमेज बनवाना चाहता हूँ, जैसे कि मैं यहाँ पर एक कोई इमेज बना कर आपको दिखाता हूँ। लाइक मैं यहाँ बनवाता हूँ, please make an image of image of a girl holding bottle bottle. इस प्रकार से मैंने सिंपल सी प्रॉम्प्ट यहाँ पर दी है एंड रन इसके ऊपर क्लिक करेंगे। अब चेक करेंगे कैसी इमेज हमारे सामने बनकर आती है। एंड टाइम भी आप नोट कर सकते हैं, 3.6 सेकंड के अंदर इसने यहाँ पर हमें इमेज बनाकर दे दिया है ना। कितनी बेहतरीन इमेज इसने मुझे बनाई है। ओके, अब मैं इस इमेज के अंदर थोड़ा बहुत चेंज करवाना चाह रहा हूँ। जैसे कि मैंने बताया कि हमें यहाँ पर अपनी इमेज को एडिट भी कर सकते हैं, तो मैं इस इमेज को एडिट करने वाला हूँ। जैसे कि मैं यहाँ पर लिख दूंगा रिप्लेस बोटल विद एप्पल। इस प्रकार से मैंने यहाँ पर प्रॉम्प्ट टाइप कर दिया है। अब रन इसके ऊपर क्लिक करेंगे। अब देखना यहाँ पर क्या चेंजेस आता है। तो यहाँ पर बोतल किससे रिप्लेस हो जाएगी, एप्पल से रिप्लेस हो जाएगा। देखो भाई हो गया रिप्लेस। अब मान लो मुझे और भी कुछ चेंज करना है। अब मैं यहाँ पर लिख देता हूँ please change her cloth with top and jeans. इस प्रकार से यहाँ पर मैंने क्या करा है, अपना प्रॉम्प्ट टाइप कर दिया है। Then run इसके ऊपर क्लिक करेंगे। अब चेक करेंगे किस टाइप की इमेज यहाँ पर बना कर देगा। यहाँ पर इसने क्या पहना हुआ है, टॉप, जो भी पहना हुआ है उसको ये टॉप और जीन्स से चेंज कर देगा। देखो भाई यहाँ पर इसने भी कर दिया है ना। तो इस प्रकार से आप यहाँ पर अपनी इमेज भी क्रिएट कर सकते हैं और इसके अंदर आप अपनी मर्जी के अनुसार चेंजेस भी कर सकते हैं। अब आपके दिमाग में क्वेश्चन आ रहा होगा कि जो इमेज यहाँ पर ये क्रिएट करता है आप उसी में चेंजेस कर सकते हैं। नहीं, ऐसा नहीं है। आप अपने खुद की इमेज भी यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं और उसके अंदर भी आप चेंज कर सकते हैं। देखो मैं आपको करके दिखाता हूँ। मैं प्लस इसके ऊपर क्लिक करूँगा, कोई भी एक इमेज यहाँ पर अपलोड कर लेता हूँ। जैसे कि मैं इसको यहाँ पर अपलोड कर लेता हूँ। ये इमेज मैंने यहाँ पर अपलोड की है। अब मैं यहाँ पर प्रॉम्प्ट टाइप कर दूँगा। जैसे कि मैं लिख दूँगा replace phone replace phone with with mango. देखते हैं क्या आता है। Replace phone with mango, run इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पर ये वर्क करना स्टार्ट करेगा। जो इसका हाथ में फ़ोन है वो मैंगो से रिप्लेस हो जाएगा, देखना आप, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने प्रॉम्प्ट दिया है। अब चेक करते हैं कितने सेकंड्स में रिजल्ट हमारे सामने आता है। देखो भाई हो गया चेंज। तो इस प्रकार से आप यहाँ पर किसी भी टाइप की इमेजेस में भी चेंज कर सकते हैं।
एंड गाइस, जैसे कि मैंने आपको बताया कि इसके माध्यम से आप यहाँ पर किसी भी टाइप का कंटेंट क्रिएट कर सकते हैं, जो कि मैं आपको आगे वाली वीडियोस बताने वाला हूँ। इसके माध्यम से हम यहाँ पर ई बुक्स भी क्रिएट करेंगे, ऐप्स भी क्रिएट करेंगे, वेबसाइट भी क्रिएट करेंगे, इमेजेस भी क्रिएट करेंगे। कैसे उनको मोनेटाइज करना है उसकी जानकारी मैं आपको दूंगा, ठीक है, सब कुछ मैं आपको बताने वाला हूँ। एंड गाइज, अगर आप यहाँ पर एच डी देखो, सीधी सी बात ये है, मैं आपको सिंपल सी बात बताता हूँ। जब भी हम कोई भी ई बुक क्रिएट करते हैं या स्टोरी बुक क्रिएट करते हैं, उसके अंदर इमेजेस की ज़रूरत तो पड़ती पड़ती है, पड़ती कि नहीं पड़ती है। बट होता क्या है, होता ये हम किसी भी मान लो टूल के अंदर, जैसे मान लो हम लियोनार्डो को यूज़ कर लेते हैं या बिंग का यूज़ करते हैं, वहाँ पर थोड़ी बहुत लिमिट होती है। वहाँ पर ये नहीं होता है कि आपको यहाँ पर बहुत सारा वो मिल गया है, मतलब बहुत सारा आपको यहाँ पर क्रेडिट्स मिल गए हैं जिसके माध्यम से आप अनलिमिटेड इमेजेस बना सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं होता है। वहाँ पर क्या होता है, अगर मान लो आप वहाँ पर काम करते हो ना, तो वहाँ पर आप लिमिटेड 4 या 5 इमेजेस बना पाते हो। उसके बाद वहाँ पर क्या कहता है भाई, प्लान वगैरह परचेज करो। पर इसके अंदर ऐसा नहीं है, इसके माध्यम से आप यहाँ पर बहुत सारी इमेजेस बना सकते हैं। कहने का मतलब ये है, अगर आप एक स्टोरी बुक क्रिएट कर रहे हैं और उसके अंदर आपको 50 से 60 इमेजेस की जरूरत पड़ रही है, तो भाई आप इसके माध्यम से इमेजेस बनवा सकते हैं, है ना। और स्टोरी बुक में क्या होता है, मान लो आपने एक कैरेक्टर को उठा लिया, सपोज करो आपने एक कैरेक्टर को उठा लिया और उसी के अनुसार आपको क्या करना है, पूरी स्टोरी को आपको बनाना है। भाई एक फेस होना चाहिए, एक जैसा लुक होना चाहिए, उसी के अनुसार तो आप सारी स्टोरी अपनी कंप्लीट करेंगे। तो आप यहाँ पर एक कैरेक्टर उठवा लेंगे, आप इसको अपनी मर्जी के अनुसार कैसे भी चेंज कर सकते हैं। जैसे कि मान लो आपको उसको वॉक करते दिखाना है तो प्रॉम्प्ट टाइप कर देना है, बंदी आपको वॉक करती दिखाई देगी। मान लो आपको इसको किसी को स्लैप करते दिखाना है तो आपको यहाँ पर प्रॉम्प्ट टाइप कर देना है, ये स्लैप कर देगी। इस प्रकार से आप यहाँ पर अपनी मर्जी के अनुसार एक ही बंदे को टारगेट करते हुए अपनी पूरी की पूरी क्या कर सकते हो, अपनी ई बुक्स बना सकते हो, स्टोरी बुक्स बना सकते हो। पर अन्य टूल में ऐसा नहीं होता है। अगर आप वहाँ पर प्रॉम्प्ट वगैरह का यूज़ करोगे तो हर बार आपको डिफरेंट डिफरेंट इमेजेस मिलेंगी, जिससे आपकी पूरी ई बुक और स्टोरी बुक का मज़ा ख़राब हो जाता है। इतना बेहतरीन टूल है, सब कुछ मैं आपको करके दिखाऊंगा। तो मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि आपको इस टूल की पूरी जानकारी मिल जाए, कैसे इसका यूज़ कर कर अर्निंग अपॉर्चुनिटी बिल्ड करना उसकी जानकारी भी आपको मिल जाए। आई होप आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी, कैसे इस टूल को यूज़ करना है, कैसे इसके ऊपर आप अपने कोट्स वगैरह को बना सकते हैं, जो भी आपको बनाना है। अगर आपको समझ में आया होगा तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो के ऊपर कम से कम 100 लाइक्स लेके आओ, ताकि इसी टाइप का औसम कंटेंट मैं आपके साथ लाता रहूँ।